हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा Book Set शेयर करने वाली हूँ जो nursery क्लास के लिए और प्लेवे के बच्चों के लिए बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है और उनकी मम्मियों की बहुत सारी टेंशन भी कम करने वाली हूँ, क्योंकि वो नहीं बना सकती हैं एक्टिविटी शीट। स्पेशली जो वर्किंग वुमेन होती है ना, उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो बच्चों के लिए एक्टिविटी शीट्स बनाएं। तो इस Book Set में ना सिर्फ आपको पढ़ने के लिए बुक्स मिलती हैं बल्कि एक्टिविटीज़ के लिए भी बहुत सारी बुक्स मिलती हैं। नॉर्मली हम लोग इंग्लिश की बात करें ना, nursery क्लास के लिए सिर्फ एक कैपिटल लेटर की बुक मिल जाती है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। सबसे पहले आपको मैं दिखाना चाहती हूँ बुक्स। ये बहुत ही कलरफुल बुक्स होने वाली हैं, सोवेनियर किड्स। अगर मैं बात करूँ इसकी तो ये लेवल वन है, इसका लेवल टू और लेवल थ्री दोनों अवेलेबल है, तो आप अपने बच्चे की एज के हिसाब से ले सकते हो। सबसे पहली बुक की अगर मैं बात करूँ तो यह है किंडर अल्फ़ाबेट। इस बुक को मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। बहुत ही अच्छी बुक मुझे क्यों लगी है वो भी मैं आपको साथ के साथ बताऊंगी। इसमें बच्चे की ना वोकेबलरी पे बहुत अच्छे से काम किया गया है। नॉर्मली हम लोग जैसे सिंगल पेज पे सिंगल फोटो मैं हमेशा बोलती हूँ, बट यहाँ पर हम वो चीज़ें सब कर चुके हैं। अब ये क्या है, यहाँ पर ए फॉर एप्पल सबसे बड़ी पिक्चर एक लगा दी है जिससे हम बच्चे को बिल्कुल क्लियर कर पाते हैं ए फॉर एप्पल, और नीचे छोटी-छोटी पिक्चर्स लगा दी ताकि हम बच्चे को और ज़्यादा वोकेबलरी अच्छी कर पाएँ उसकी। ये आप देखिए बी फॉर बॉल, और क्योंकि हम सबसे पहले ना कैपिटल लेटर्स ही पढ़ाते हैं इसलिए लिखा भी कैपिटल लेटर में गया है, वरना क्या होता है बी कैपिटल होता है और बाकी सब स्मॉल होता है और बच्चा समझ ही नहीं पाता कि ये लिखा क्या है। तो यहाँ पर हम बच्चे से पूछ सकते हैं, अच्छा बताओ ए कहाँ लिखा है, तो बच्चा आपको बताएगा यहाँ पर ए लिखा है। तो इससे हम पता भी लगा सकते हैं कि हाँ भाई हमारे बच्चे को ए पता है। <laughs> मतलब आप उसका आइडेंटिफिकेशन का टेस्ट भी ले सकते हो। हर पांच अल्फ़ाबेट के बाद आपको एक्टिविटी मिलती है, मतलब यहाँ से हम बच्चे को बोल सकते हैं कि चलो मैचिंग करो, इससे हमें पता चल जाएगा कि बच्चे को अल्फ़ाबेट रिकग्नाइज करना आ गया है। ये चीज़ मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी, मतलब वोकेबलरी इंप्रूव हो रही है, साथ के साथ हम बच्चे को अलग-अलग एक्टिविटीज़ की मदद से और ज़्यादा टेस्ट भी ले सकते हैं। और सिर्फ इस-, इतने ही टेस्ट नहीं है, मैं आपको इसके और टेस्ट दिखाती हूँ। जैसे कि ये है कैपिटल लेटर राइटिंग की बुक है, ये, ये भी लेवल वन की है। इसमें आपको सबसे पहले तो पैटर्न्स की प्रैक्टिस करवाई जाती है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे कर्व्स की और स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, सारी प्रैक्टिस करवाई जाती है, जिगजैग, ताकि आपका बच्चा बहुत अच्छे से पेंसिल ग्रिप भी कर सके और लिखना भी सीख सके। अब यहाँ पर देखेंगे आप, आपको टू टू पेज मिल जाते हैं और सिंपल लाइन के साथ मिलते हैं। देखिए लाइन के साथ मिलने का फ़ायदा यह है ताकि आप पहले से ही अपने बच्चे को सब कुछ बता सकें। और यहाँ पर देखेंगे ना, आधों में डैश डैश करके लिखा हुआ है तो बच्चा पहले ही देख सकता है और सीख सकता है। और लास्ट में तीन रो में बिल्कुल कुछ भी नहीं है, तो आप अपने बच्चे को बोल सकते हो चलो अब आप खुद लिख के दिखाओ। यहाँ पर देखेंगे आप हर अल्फ़ाबेट के नीचे आपको एक्टिविटी मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आप देखिए A N T ant, A X E, तो इस तरीके से ना हर एक, हर एक अल्फ़ाबेट के साथ आपको मिलती है एक्टिविटी, चाहे वो फिलअप की हो या फिर कलरिंग की हो, तो मतलब बुक बहुत इंटरेस्टिंग हो जाती है बच्चे के लिए, पढ़ने में भी और समझने में भी, और मज़ा भी आता है बच्चे को। इसके अलावा मेरे को याद है जब मेरे को शिवांश को और दिशा को पढ़ाना था ना इंग्लिश, तो उनको सिर्फ एक नॉर्मल बुक मिली थी और phonics की कोई अलग से हम एक्टिविटी शीट्स नहीं बनाते थे। बट इस सेट में आपको phonics की एक्टिविटी बुक अलग से मिलती मिलती है, जो कि मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी है। जैसे कि मैं आपको कुछ दिखाती हूँ एक्टिविटी, जैसे ये जी है, अब यहाँ पर बच्चा ढूंढेगा जी से कौन सा अल्फ़ाबेट से, जी अल्फ़ाबेट से कौन सा वर्ड स्टार्ट होता है, क्या जी से फ्रॉक स्टार्ट होता है, नहीं, जी से ग्रैब स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर बच्चा कलरिंग करेगा, यहाँ पर बच्चा सर्कल करेगा, कलरिंग करेगा। तो इस तरीके से ना हम बच्चे को कई तरीके की एक्टिविटी दे सकते हैं। जैसे कि आपको मैं और एक्टिविटीज़ दिखाती हूँ। ये मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी क्योंकि इसमें बच्चा कलरिंग करने के साथ साथ लिखना भी सीख रहा है, समझ भी रहा है, आइडेंटिफाई भी कर रहा है, मतलब सब कुछ ओवरऑल वो अल्फ़ाबेट को बहुत अच्छे से समझ पा रहा है। मैं आपको कुछ और एक्टिविटीज़ दिखाती हूँ, जैसे कि इस तरीके की एक्टिविटीज़। ये क्या है? फ्लावर, फ्लावर का फर्स्ट लेटर क्या होता है? एफ। इस तरीके की एक्टिविटीज़ से ना बच्चा बहुत मज़े से पढ़ाई करता है, बिलीव मी। इस तरीके की एक्टिविटीज़ मैं आपको बोलती हूँ कॉपी में बनाओ, बट नहीं बन पाती हमसे क्योंकि इतनी अच्छी हमारी ड्राइंग है नहीं कि इतनी अच्छी हम बना सके पिक्चर्स। तो इस तरीके की एक्टिविटी बुक ना ज़रूर आपके पास होनी चाहिए जब आप बच्चे को अल्फ़ाबेट पढ़ा रहे हो। तो इस बुक की मदद से आप स्मॉल अल्फ़ाबेट पे उसके काम कर सकते हो, और ये वाली जो है ये कैपिटल लेटर्स के लिए है। इसके अलावा आपको इंग्लिश की ही एक राइमिंग बुक भी मिलती है। अब आप देख रहे हो एक सेट में चार इंग्लिश की बुक मुझे आज तक किसी भी Book Set में नहीं मिली है, तो मैं बहुत ही ज़्यादा पसंद कर रही हूँ इस Book Set को। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर छोटी छोटी सी राइम्स हैं जो बच्चा ईजिली याद कर ले। दिशा की बुक मुझे याद है, जो उसकी राइमिंग बुक थी उसमें आठ आठ दस दस लाइन की राइम्स थी जो कि मेरी बेटी याद ही नहीं कर पाती थी। यहाँ पर आपको सिंपल जो हमारे बच्चों ने बहुत ज़्यादा सुनी हुई है वो वाली राइम्स है और सिंपल चार चार लाइंस की हैं। इसके अलावा इस बुक में भी आपको एक्टिविटीज़ मिलती हैं, मतलब एक्टिविटीज़ में कोई कमी नहीं है। बच्चे बहुत मज़े लेके, ये आप देखिए बच्चे बहुत मज़े लेके पढ़ेंगे। यहाँ पर आपको टाइम ड्रॉ करना है, ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये है इंग्लिश की बुक्स। इसी तरीके से आपको हिंदी की भी बहुत सारी बुक्स मिलती हैं जिसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं। जैसे कि सबसे पहले आपको मिलती है अक्षर ज्ञान। ये बुक मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी क्यों लगी है, क्योंकि इसमें ना हर अक्षर के साथ एक स्लोगन दिया गया है। ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा कॉन्सेप्ट लगता है, इससे बच्चे ना बहुत अच्छे से याद कर पाते हैं। जैसे ये आप देखिए, अ से अनार, अ से अनार है मीठा लाल, खाकर मुन्नी हो गई निहाल। आ से आम, आ से आम मीठा रसीला, ताज़ा ताज़ा पीला पीला। मतलब मैंने जब दिशा को इस तरीके से पढ़ाया था ना, उसे बहुत मज़ा आता था और इससे ना बच्चा बिल्कुल समझ जाता है। अ से अनार, क्योंकि इसके स्लोगन में ही सबसे पहले यही बोला जाता है, अ से अनार, आ से आम। तो इस तरीके से आप अपने बच्चे को स्लोगन्स की मदद से पढ़ा सकते हो और इसमें भी आपको मिलती हैं एक्टिविटीज़।
इस तरीके की। ये आप देखिए, पहला अक्षर लिखने की आपको इसमें एक्टिविटी मिलती है। तो एक्टिविटी किसी भी बुक में छोड़ी नहीं गई है, सब बुक में आपको एक्टिविटी मिलती है। दूसरी जो बुक है ये है पोयम की। हिंदी पोयम आपको इसमें मिलती है, वही छोटी छोटी सी पोयम है जिसे आप बच्चे को बहुत अच्छे से लर्न करवा सकते हो और पिक्चर्स बहुत अच्छी हैं। समटाइम्स क्या होता है, पोएम होती है और उसकी पिक्चर जो है ना वो उतनी अच्छी नहीं होती है तो बच्चा इंटरेस्ट नहीं लेता है। यहाँ पर आप देखेंगे कितनी बड़ी बड़ी पिक्चर्स हैं, तो बच्चा ना बहुत मज़े से पढ़ता है और सुनता है और याद करता है। नेक्स्ट बुक अगर मैं दिखाऊँ तो हिंदी की आपको दो बुक्स मिलती हैं। पहले मैं बात करती हूँ पुस्तिका वन की। इसमें आपको अ आ लिखने को मिलते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले तो आपको मिलते हैं बहुत सारे पैटर्न्स। ये आप देखिए, पैटर्न्स की प्रैक्टिस अगर आपने करवा ली ना अच्छे से तो आप अपने बच्चों को अल्फ़ाबेट लिखना या फिर अक्षर लिखना बहुत आराम से सिखा पाओगे। ये I think ये बुक वाले जानते हैं। इसमें आपको कितने पेजेस मिलते हैं देखिए, सबसे पहले तो आपको स्लीपिंग लाइन मिलती है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ, फिर आपको स्टैंडिंग लाइन मिलती है, फिर आपको एरो मिलते हैं और बहुत सारे कर्व भी मिलते हैं। इसके बाद आपको मिलते हैं यहाँ पर, ये आप देख सकते हो, ये आप देखिए, मतलब पैटर्न्स की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करवाई गई है। और बहुत अच्छी बात यह है कि वही लाइंस यूज़ करी गई हैं जो हिंदी की कॉपी में होती हैं, ताकि आपके बच्चे को बहुत अच्छे से पता चल जाए कि कौन सा अक्षर उसे कितनी लाइंस में लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको छोटे-छोटे अक्षर, जैसे द बनाते वक्त हम बनाते हैं ना कैसा कर्व बनाते हैं, वो बनाते वक्त हम कैसा कर्व बनाते हैं, इस तरीके से आपको पूरे पैटर्न्स की प्रैक्टिस करवाई जाती है। बहुत सारे पेजेस आपको इसमें मिलते हैं। ये आप देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हो छोटी मात्रा लगाने का पैटर्न और बड़ी मात्रा लगाने का पैटर्न सब आपको मिलता है। अब यहाँ पर देखिए आपको अ से अनार लिखना है, तो यहाँ पर एक एक स्टेप आपको सिखाया जाता है कि कैसे आपने लिखना है। और वोकेबलरी तो ऊपर इम्प्रूव हो ही रही है, एक अक्षर से रिलेटेड पांच शब्द आपके बच्चे को सिखाए जा रहे हैं और स्टेप बाय स्टेप लिखना सिखाया जा रहा है। दो पेजेस आपको इसके मिलते हैं लिखने के लिए, ये आप देख सकते हो, और अलग से प्रैक्टिस के लिए भी मिलते हैं। तो ये बुक मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। मतलब यहाँ पर आप देखिए, मैंने आपको बोला ना एक्टिविटीज़ में कोई कमी नहीं है, यहाँ पर आपको अलग से एक्टिविटीज़ मिलती हैं कलरिंग करने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो आ से आम, अब सारा लिखना सिखाया गया है बच्चे को। एक पेज, दो पेज, तीन पेज और चार पेज, मतलब चार पेज आपके बच्चे को मिल रहे हैं प्रैक्टिस करने के लिए। और जैसे ही पांच अक्षर हम लोग लिख लेते हैं ना, तो आपको इस तरीके से एक्टिविटी, चार अक्षर के बाद ही आपको इस तरीके से एक्टिविटी मिल जाती है। पाँच के बाद तो इंग्लिश में थी, इसमें आपको चार के बाद मिल जाती है कि आप अपने बच्चे को चेक कर सके कि उसे एक्चुअली छोटे आ और बड़े आ में फ़र्क आ रहा है, छोटी ई और बड़ी ई में फ़र्क समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर वो इसमें सही कर देता है तो समझ लीजिए उसको चारों अक्षर बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी। यहाँ पर श्रुतलेख के लिए, मतलब डिक्टेशन के लिए भी पेज मिलता है, मतलब आप बोलिए और बच्चा लिखेगा। फिर चार पेज आपको छोटे ऊ, बड़े ऊ इस तरीके से मिल जाते हैं, जो कि मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी है। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अब चार अक्षर हो गए तो इन चार का टेस्ट लिया जाएगा, नहीं, यहाँ पर पिछले चार को भी इंक्लूड किया गया है और नेक्स्ट चार को भी ऐड कर दिया गया है, मतलब टोटल आठ अक्षर की आप प्रैक्टिस करवा सकते हो। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और इस बुक की एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहती हूँ। नॉर्मली हिंदी की जो बुक्स होती हैं ना वो सिंपल होती हैं, कोई ऐसा कुछ नहीं होता, उनमें अ आ मिल जाते हैं आपको। बट इस बुक में आपको कितनी कितनी एक्टिविटीज़ मिलती हैं मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले तो मैचिंग की मिल जाती है आपको एक्टिविटी। इसके बाद आपको मिलती है, ये देखिए, दो पेज और मैचिंग के आपको मिलते हैं और यहाँ पर आपको और मैचिंग के पेजेस मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको मिलते हैं फर्स्ट लेटर लिखने के लिए। इसके बाद आपको मैचिंग मिल जाती है एक और। यहाँ पर देखिए, दिखाए गए सामान्य अक्षरों को मिलाइए, मतलब सेम को आपने मैच करना है। मतलब हम बच्चे से बिल्कुल अच्छे से पूछ पा रहे हैं, समझ समझा पा रहे हैं उसको कि उसे चीज़ें क्लियर हो भी रही हैं कि नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इतनी सारी एक्टिविटीज़ मिलती हैं इसमें। ये आप देखिए, अगर मैं एक एक बताने बैठूंगी ना तो पेजेस इतने हैं कि पूछिए मत। और एंड में एंड में आपको फलों के नाम, सब्जियों के नाम सब अलग से मिलते हैं। मतलब ये बुक तो मुझे ट्रैवलिंग के लिए बहुत अच्छी लगी। अगर आप ट्रैवल कर रहे हो, बच्चे को साथ में पढ़ाना भी चाहते हो, हिंदी के अ आ लिखना सिखाना भी चाहते हो और काफ़ी कुछ पढ़ाना भी चाहते हो, तो आप सिंगल सिर्फ ये बुक अपने साथ ले जाइए। आप ट्रैवलिंग में अपने बच्चे को बहुत कुछ सिखा पाओगे और बच्चा बहुत इंजॉय करके अपनी पढ़ाई कर पाएगा, क्योंकि इस बुक में बहुत कुछ है। यहाँ पर आप देखेंगे सब्जियों के नाम हैं, यहाँ पर पालतू पशु हैं, जंगली पशु हैं, पक्षी हैं, ये आप देखिए कीड़े मकोड़े हैं, और यहाँ पर लास्ट में आपको फूलों के नाम मिलते हैं। मतलब बहुत कुछ है इस बुक में। और इस बुक में जो है ये नंबर वन, इसमें आपको अ आ से रिलेटेड एक्टिविटी मिलती है। इसी तरीके से पुस्तिका टू में आपको मिलती है क ख ग से रिलेटेड एक्टिविटीज़। तो ये है हिंदी की बुक्स जो कि बहुत ही बढ़िया है। पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छी है, पेपर की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैथ्स की अगर मैं बात करूँ तो आपको मिलती है नंबर टाइम वन टू हंड्रेड तक नंबर्स इसमें कंप्लीट किए गए हैं। और इसमें लास्ट में ना लूडो भी बना हुआ है, अगर आपके घर में गोटियाँ हैं तो आप इस पर खेल सकते हो। अगर आप देखेंगे इसका साइज़, कई बुक्स ऐसी होती है जिनके बॉक्स के साइजेस इतने छोटे होते हैं कि बच्चे को लिखने में बहुत दिक्कत आती है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर एक पेज पे आपको इतने बड़े-बड़े साइज़ के बॉक्स मिलते हैं ना, ताकि बच्चा आराम से लिख सके। बहुत ही सही क्वालिटी के पेजेस मुझे लगे हैं। ये आप देखिए, बहुत सही और बहुत ही ज़्यादा प्लेस मिलती है आपके बच्चे को लिखने के लिए। ऐसा नहीं है कि भाई थोड़े से बॉक्सेस बना दिए और बस बच्चा लिख लेगा जैसे लिखेगा और दो चार बार लिखने के बाद बच्चे को आ जाएगा, ऐसा नहीं होता। बच्चे को बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है और इसमें भी आपको एक्टिविटीज़ बहुत सारी मिलती हैं। मतलब इस बुक के ज़रिए ज़रिए आप बच्चे को इन बिटवीन, आफ्टर सब कुछ सिखा सकते हो, बिफोर आफ्टर। तो ये एक्टिविटीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। यहाँ पर आप देखेंगे एक्टिविटीज़ की कोई कमी नहीं है, मतलब बच्चे को पढ़ाने के साथ साथ एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं और इन एक्टिविटीज़ की मदद से ही हम देख पाते हैं कि बच्चे को कुछ समझ में आया भी है कि नहीं। नेक्स्ट बुक है आर वर्ड. इसमें आपको हमारी दुनिया से रिलेटेड काफ़ी कुछ मिलता है। ये बुक बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है बट हाँ बहुत काम किया है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे फ्रूट्स नेम, वेजिटेबल्स नेम और बहुत कुछ आप इसमें बच्चे को सिखा सकते हो, जैसे क्लासरूम, आर हेल्पर्स और भी बहुत कुछ। लास्ट बुक की अगर मैं बात करूँ तो यार ये बुक भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। इस सेट की मुझे एक एक बुक बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। देखिए क्यों ये बुक मुझे इतनी अच्छी लगी है मैं आपको बताती हूँ। कलरिंग बुक मेरी पर्सनल फेवरेट होती है बच्चों के लिए। इस बुक की सबसे अच्छी बात यह देखिए यहाँ पर ग्रीन कलर है ना, तो यहाँ पर ग्रीन कलर की आउटलाइन करी गई है। इससे बच्चे के माइंड में बिल्कुल क्लियर फोटो हो जाती है कि मुझे यहीं तक करना है कलर, इससे ज़्यादा नहीं करना है। तो जब भी, भी आप घर पर भी अगर बच्चे को खुद कुछ ड्रॉ करके दे रहे हो तो आउटलाइन ज़रूर कीजिए। इससे बच्चे की जो है ना बिल्कुल सेट हो जाएगा दिमाग कि मुझे यहीं पे कलर करना है, बाहर नहीं करना है। ये चीज़ इस बुक की बहुत अच्छी है। बहुत बेसिक बुक है ये, मतलब जो कलरिंग वाली है ना ये वाली, क्योंकि छोटा बच्चा है भाई उसे हम बहुत ज़्यादा तो नहीं दे सकते हैं, बट हाँ यहाँ पर भी आप देखेंगे तो बहुत कुछ बच्चे को सीखने को मिल जाता है, जैसे कि शेप्स और बहुत कुछ। मुझे लगता है इस तरीके की जो एक्टिविटीज़ होती है ना, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। जब भी, भी वो छोटे थे ना, अभी भी वैसे कई बारी वो ईयरबड से ड्राइंग करना या फिर फोक से ड्राइंग करना, ये सब मेरे बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। तो आप इस तरीके की एक्टिविटीज़ बच्चों को ज़रूर सिखाइए, ज़रूर करवाइए। तो ये सेट मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, आपको भी पसंद आएगा, डेफिनेटली पसंद आएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप इसे ट्राई कर सकते हो। बिल्कुल पैसा वसूल होने वाला है और ये आपका टाइम भी बचाएगा, बच्चे की बहुत ज़्यादा हेल्प भी होगी और आपको जो वो एक्टिविटी शीट्स वाली प्रॉब्लम होती थी ना, वो बिल्कुल भी फेस नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हर एक बुक में आपको एक्टिविटीज़ मिलती हैं और बच्चा मज़े लेके उन्हें करता है और आपको भी थोड़ा सा हेल्प हो जाता है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। लिंक मैं आपको इस Book Set का दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ट्राई करना चाहते हो डेफिनेटली ट्राई करना। और हाँ, इस Book Set का मैं आपको दिखा देती हूँ लेवल टू और लेवल थ्री भी अवेलेबल है। आप अपने बच्चे की एज के हिसाब से लेवल टू या लेवल थ्री भी ले सकते हो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। Thank you, thanks for watching, bye.